दोस्तों, भारतीय रेल नेटवर्क दुनिया का चौथा सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है, जो अपने आप में बहुत गर्व की बात है। ट्रेन से यात्रा के दौरान आपने कभी ना कभी नोटिस किया ही होगा कि कुछ स्टेशन पर Central या Terminus या junction या फिर हॉल्ट लिखा होता है। क्या आपको पता है इन अलग-अलग स्टेशंस का क्या मतलब होता है? अगर नहीं पता है तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो के लास्ट तक। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे Central, junction, Terminus, कैंट और हॉल्ट railway station में क्या फ़र्क होता है। तो बिना देर किए शुरू करते हैं हम अपनी आज की वीडियो। मेरा नाम है अजहर अली और आप देख रहे हैं learn valley. Let's get started. सबसे पहले हम जान लेते हैं कि railway station क्या होती है। दोस्तों, railway station train के रुकने और यात्रियों के लिए ट्रेन पर चढ़ने और उतरने का स्थान होता है। आइए अब हम जानते हैं रेलवे junction के बारे में। अगर एक स्टेशन से कम से कम तीन रूट्स निकलते हैं तो उस स्टेशन को junction कहा जाता है, यानी कि ट्रेन कम से कम एक साथ दो रूट्स पर आ भी सकती है और जा भी सकती है। और मैं आपको कुछ प्लस पॉइंट भी बता दूं। सबसे बड़ा यानी सबसे ज़्यादा रूट्स वाला junction मथुरा junction है। यहाँ से सात रूट्स निकलते हैं। विजयवाड़ा junction से पाँच, बरेली junction से पाँच और पीलीभीत junction से चार रूट्स निकलते हैं। तो ये तो बात हुई junction की। अब बात करते हैं Central railway station की। Central station का मतलब होता है कि ये शहर का सबसे बिजी और इम्पोर्टेंट स्टेशन होता है। Central station आमतौर पर बहुत बड़ा होता है और कई ट्रेन यहाँ से रोज़ाना गुजरती हैं। हालांकि ये ज़रूरी नहीं कि किसी शहर में एक से ज़्यादा स्टेशन होने पर वहाँ कोई Central station भी हो ही। जैसे कि भारत की राजधानी दिल्ली का कोई Central station नहीं है। भारत में टोटल पाँच Central station हैं। Trivandrum central, Kanpur central, Mangalore central, Mumbai central और चेन्नई Central. नेक्स्ट है Terminus, जिसे Terminal भी कहा जाता है। जहां जाकर ट्रैक समाप्त हो जाए उस स्टेशन को Terminus या Terminal कहा जाता है। ये वो स्टेशन होते हैं जहां से ट्रेन आगे नहीं जाती है, यानी ट्रेन सिर्फ एक ही डायरेक्शन में एंट्री कर सकती है। मैं आपको बता दूं कि छत्रपति शिवाजी Terminal और लोकमान्य तिलक Terminal देश के सबसे बड़े Terminal station हैं। इनके अलावा और भी Terminal stations हैं, जैसे कि Bandra terminus, Howrah terminus, Bhavnagar terminal, Anand Vihar terminal आदि। भारत में कुल 27 Terminal station हैं। नेक्स्ट है कैंट स्टेशन। जैसा कि इसके नाम से ही पता चल जाता है कि ये वो स्टेशन होते हैं जो किसी डिफेंस या पुलिस फोर्सेस के एरिया के पास में बनाए जाते हैं, जैसे कि Bareilly cantt, Agra cantt etcetera.
नेक्स्ट है हॉल्ट स्टेशन। ये वो स्टेशन होते हैं जो किसी गांव या कस्बे के पास बनाए जाते हैं। यहाँ केवल पैसेंजर ट्रेन ही रुकती हैं और किसी मजबूरी में एक्सप्रेस ट्रेन को भी यहाँ पे रोका जा सकता है। लास्ट है रोड स्टेशन। ये वो स्टेशन होते हैं जो मेन सिटी से कुछ दूरी पर होते हैं और मेन सिटी को कनेक्टिविटी प्रदान करते हैं, जैसे कि हजारीबाग रोड स्टेशन। तो दोस्तों, ये थी central, junction, terminus, cantt and halt station के बारे में इंफॉर्मेशन। उम्मीद करता हूँ कि आपको इन सब का मतलब समझ आ गया होगा। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और वीडियो लाइक करना ना भूलें। साथ ही ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू, जय हिंद।